और फिर सुआखत एक नई वीडियो में अज करने वाला हुआ से आज के वीडियों में बात करने वाला हूं किस तरीके से आप फिंगर्प्रिंट लॉक को चैंज कर सकते हैं या फिर two finger print लगा सकते हैं यह नोगया का फोर में लगा रहा हूं Android phone है ये भी और किसी भी Android phone में लगा सकते हो फो भी वो Realme, MI, Redmi या फिर Xiaomi किसी भी phone में आप यूज कर सकते हैं तो आज की वीडियो में यही बात करने वलाओं आपको सबसे पहले setting में जाना है किसी भी mobile के setting में ही होता है सारे features तो setting में जाने के बाद आपको महारी ऑप्सन देखने को मिलता है तो security and location आपको दिखता है किसी में कुछ दिखता है तो आप देख लीजे की security में ही होता है तो आप security में जैसे ही जाएंगे तो आपको इस तरीके से इंटरफेस दिखेगा यहाँ पर fingerprint lock देखने को मिल जाए किसी किसी में बाहर ही होता है fingerprint lock तो जो भी आपका pattern lock है वो डाल लेजिए for example मेरा pattern lock यह है तो मैंने यह डाल दिया है easy ही है और आप भी रख सकते हैं यहाँ पर add मेरा पहले से भी एक add है और एक और add करके दिखाता हूँ आपको multiple आप कितने मर्जी उंगली लगा सकते हैं तो इसके उसके बाद आपको यहाँ पर next पर click करना है next पर click करने के बाद यह कह रहा है उंगली लगाई यह बार बार टच करना होगा आपको तो एक बार और next करके मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर यह देख सकते हैं अब यह कह रहा है उंगली लगाई यह तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं तंदर के अंदर बरिए जब तक आपका यह 100% आ опять simply such a test करते रहते रहेंगे आपका जो problem है वो sort out हो जाएगा उसके बाद जैसे ही आप next करेंगे आपका fingerprint lock लग चुका होगा तो done पे किलिक कीजिए इसी तरीके से आप भी लगा सकते हैं किसी किसी cases में दो बार आपको ये fingerprint add करना होता है तो I think fingerprint lock लगाना आपने सीख लिया है आज के वीडियो में हमने सीखा है क किस तरीके से आप fingerprint lock लगा सकते हैं वीडियो पसंदें तो like share and subscribe करना मत भूलेगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में एक नए टोपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार